तो एलन मस्क ने ट्विटर के सीईओ पराग अगरवाल को चालेंज दिया है ये चालेंज पेक अकाउंट और स्पैम को लेकर पब्लिक डिपेट करने के लिए दिया गया है 44 बिलियन जॉलर की डील के लीगल फाइट के बीच अलन मस्क के इस चालेंज ने लोगों को आश्चर या चक्यत कर दिया है उन्होंने कहा कि अगर ट्विटर उन्हें 100 अकाउंट के सैंप्लिंग मेथड की जानकारी दे कर बता सकता है कि कैसे वो अकाउंट रियल है तो डील ओरिजिनल टर्म्स पर ही पूरी की जाएगी लेकिन SEC फाइलिंग गलत लग रही है जो की होनी नहीं चाहिए एलनमस ने ये भी लिखा कि वो बराग अगरवाल को पब्लिक जिवेट के लिए चालेंज करते हैं वो ट्विटर बॉट परसेंटेज के लिए उन्हें चालेंज कर रहे हैं उन्होंने आगे लिखा कि उन्हें प्रूफ करना होगा कि ट्विटर पर पाच परसेंट से कम फेक या स्पाम डेली यूजर्ज है एक रिपोर्ट में बता गया है कि कमपनी से जुड़े एक सोर्स ने बताया कि पेंडिंग ट्रॉयल के दौरान बाहार डिबेट नहीं हो सकता आपको बता दे कि इसने पहले पराग अगरवाल ने बता था कि बॉन्ट को लेकर कमपनी की सेंप्लिंग मेथड सही है भारा सरकार का बड़ा फैसला 15 अगस से मुंबई करों को लोकल मेंटरी खबरों का शांसा मुंबई बोले तो मेट्रो मुंबई